हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, स्वागत एक बार फिर से आप सभी का mjt education में। सबसे पहले तो आप सभी को दशहरा की बहुत बहुत शुभकामनाएं। अब मैं वापस आ चुका हूं घर से दोबारा से लखनऊ में स्टूडियो में, तो अब आपसे फिर से डिजिटल बोर्ड पे वीडियो आपको देखने को मिलेगी। तो यानी कि हम लोग शानदार तरीके से फिर से करंट अफेयर का जो सेशन है वो कंटिन्यू करेंगे पुराने अंदाज में। तो आज हम लोग बात करेंगे 24 अक्टूबर के करंट अफेयर की। तो पूरी वीडियो डिटेल में होने वाली है, बहुत ज्यादा इन्फॉर्मेशन के साथ, बहुत ज्यादा डिटेल रिवीजन के साथ, तो आपको एंड तक देखना है। अगर पसंद आएगी तो इसे लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब भी करना है। शुरू करते हैं हम लोग कल के रिवीजन से। कल हम लोगों ने जो पढ़ा था उसका रिवीजन कर लेते हैं। अभी हाल ही में केंद्रीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जी ने भारतीय सैन्य विरासत महोत्सव के पहले संस्करण का उद्घाटन किया है। इसके अलावा अभी हाल ही में जापान जो देश है ना, ये अपतटीय पोत से विद्युत चुंबकीय रेलगन लॉन्च करने वाला पहला देश बन गया है। और सीएम हेमंत सोरेन जो कि झारखंड के सीएम हैं, इन्होंने महिला एशियाई चैंपियनशिप के लिए अभी शुभंकर यानी मस्कट लॉन्च किया है। ये मस्कट क्या है? ये मस्कट है दोस्तों जूही। चलिए इसके बाद हम लोगों ने पढ़ा था कि कोल्ड ब्लडेड लव नाम का एक उपन्यास आया हुआ है, इसको लिखा है दोस्तों गिरीश दत्त शुक्ला जी ने। और अभी हाल ही में श्रद्धांजलि फ्लाईओवर का उद्घाटन किया गया। असम का ये दूसरा सबसे लंबा फ्लाईओवर है। और अभी हाल ही में जोमेटो के साथ आईआरसीटीसी ने समझौता किया है ट्रेन यात्रियों के लिए फूड डिलीवरी के लिए। इसके अलावा कल हम लोगों ने पढ़ा था आरबीआई ने कोटक महिंद्रा बैंक को मंजूरी दे दी है एक सोनाटा फाइनेंस नाम की कंपनी को अधिग्रहण करने के लिए। फार्मूला ई प्रिक्स एक बार फिर से हैदराबाद में आयोजित किया जाएगा 2024 वाला भी। और 26 से 29 फरवरी के मध्य भारत टेक्स 2024 का आयोजन किया जाएगा नई दिल्ली में। और अभी हाल ही में हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री के द्वारा सपनों का संचय नाम की एक योजना लॉन्च की गई है 10 वर्ष से 18 वर्ष के छात्रों के लिए, ये या कहें कि युवाओं के लिए, बच्चों के लिए। तो ये कल के करंट अफेयर थे जिनका आपने किया है एक मिनट में रिवीजन। अब हम लोग बात करेंगे आगे, लेकिन डिटेल की पीडीएफ आपको कहां से डाउनलोड करनी है? mjt ऐप से। रोजाना की रोजाना पीडीएफ अपलोड की जाती है, आप यहां से डाउनलोड कर सकते हो और क्विज भी लगा सकते हो बिल्कुल फ्री में। देखो आने वाले टाइम पर जिसका भी एग्जाम लगा हुआ है, अभी तो 2-4 दिनों में होने वाला है पेट का एग्जाम, तो पेट वाले जा करके फ्री क्विज सेक्शन में मंथली का लगा डालो, कम से कम क्विज सभी महीनों का करंट अफेयर का क्विज लगा डालो, आपका समझ लो यहाँ पर काम बन जाएगा। और मैंने 15 वीडियो की जो प्लेलिस्ट दी हुई ना, उसको जरूर देख लेना। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, अंतर्राष्ट्रीय हकलाना जागरूकता दिवस कब मनाया जाता है? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट दिवस है दोस्तों, ये मनाया जाता है प्रत्येक वर्ष 22 अक्टूबर को। देखो अंतर्राष्ट्रीय हकलाना दिवस यानी जागरूकता दिवस यानी इंटरनेशनल स्टटरिंग अवेयरनेस डे, ये क्या है? आपने जरूर अपने आसपास देखा होगा कि कोई ना कोई ऐसा व्यक्ति आपको जरूर मिला होगा जो थोड़ा सा हेजिटेट होकर के बात करता है या हकलाता हुआ है। अब इसमें कई प्रकार की चीजें आती हैं, कभी-कभी तो नो कॉन्फिडेंस की वजह से लोग हकलाते हैं, कभी-कभी कोई चीज बात कहनी हो, लेकिन कुछ-कुछ प्रॉब्लम्स जन्मजात होती है या कहें कि वो प्रॉब्लम्स काफी लंबे समय से उनकी रहती है, उन बच्चों की, उन व्यक्तियों की। तो ऐसे लोगों का ना मजाक ना उड़ाया जाए, ऐसी समस्या के प्रति लोगों को जागरूक किया जाए कि हाँ भाई ऐसी समस्याएं हैं, किसी किसी को ऐसी समस्याएं होती हैं, तो हम लोग को उसे एक्सेप्ट करना चाहिए, उसका उपहास नहीं उड़ाना चाहिए। देखो उपहास और मजाक में ना बहुत पतला अंतर होता है। आप किसी का किसी का मजाक उड़ा रहे हो, किसी के बारे में कुछ कर रहे हो, तो उसको बुरा नहीं लग रहा है, तब तो वो हुआ मजाक। लेकिन अगर किसी को बुरा लग रहा है तो वो हो गया उपहास। तो हमें उपहास नहीं उड़ाना चाहिए, ऐसा मजाक नहीं करना चाहिए कि सामने वाले को, पर्सन को बुरा लगे। अब देखो यहाँ पर ना अगर किसी व्यक्ति को ये प्रॉब्लम रहती है, समस्या रहती है हकलाने वाली, तो उसके लिए सोचो कि उसको कितनी मुसीबतों का सामना करना पड़ता है। एक तो इंटरव्यू वाला सिस्टम तो हटा ही दो, मतलब इंटरव्यू तो समझ लो आप ना के बराबर ही कुछ लोग ऐसे होते होंगे जिनको क्वालिफाई किया जाता होगा। हकलाने वाले व्यक्तियों को इंटरव्यू तो समझ लो कि मुझे तो नहीं लगता कि किसी को क्वालिफाई किया जाता होगा। इसके अलावा जब भी वो कभी कुछ बोलते हैं या कुछ कहते हैं तो भी आ, लोग उपहास उड़ाने का प्रयास करते हैं। तो ऐसा ना किया जाए। दुनिया भर में ऐसे लगभग 1.5% लोग रहते हैं जिनको ये समस्याएं हैं, तो इसलिए किसी का उपहास इसमें आप लोग भी ना मनाइएगा और ये इसीलिए ये दिवस मनाया ही जाता है। फिलहाल 1.5% लोग की जनसंख्या कितनी है इसको आप 8 अरब में से 1.5% निकाल करके जान सकते हो। थीम है one size does not fit all, one size does not fit all ये है इस बार की थीम। शुरुआत 1998 से इस दिवस की की गई थी। अक्टूबर महीने का दिवस है, कई दिन हो गए हैं, रिकॉल करते हैं। 1 अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय वृद्धजन दिवस मनाए थे हम लोग। 2 अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस मनाए थे महात्मा गांधी जी की जन्मदिन जन्मदिन पर। विश्व आवास दिवस 2 अक्टूबर को मनाए। विश्व पशु कल्याण दिवस 4 अक्टूबर को मनाया गया। विश्व शिक्षक दिवस ये मनाया जाता है दोस्तों 5 अक्टूबर को। विश्व कपास दिवस 7 अक्टूबर को और भारतीय वायुसेना दिवस ये 8 अक्टूबर को मनाया गया। इस बार का इंपॉर्टेंट था क्योंकि इस बार भारतीय वायुसेना ने अपना नया झंडा यानी कि फ्लैग अपना नया एक्सेप्ट किया है। 9 अक्टूबर को विश्व डाक दिवस मनाया गया, इंपॉर्टेंट है। 10 अक्टूबर को विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस, 11 अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस मनाया गया, ये भी इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा 12 अक्टूबर को विश्व दृष्टि दिवस, 12 अक्टूबर को ही विश्व गठिया दिवस मनाया गया। 13 अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय आपदा जोखिम न्यूनीकरण दिवस मनाया गया। इसके अलावा विश्व प्रवासी पक्षी दिवस इस बार 14 अक्टूबर को मनाया गया। ये दोस्तों मई और अक्टूबर महीने में मनाया जाता है, सेकंड सेकंड सैटरडे को। 15 अक्टूबर को विश्व छात्र दिवस मनाया जाता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। भारत के पूर्व राष्ट्रपति रहे भारत रत्न एपीजे अब्दुल कलाम जी की जयंती पर मनाता है पूरा विश्व। 16 अक्टूबर को भी बहुत ही इंपॉर्टेंट दिवस है, विश्व खाद्य दिवस फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा मनाया जाता है। 17 अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय गरीबी उन्मूलन दिवस, 17 अक्टूबर को ही विश्व आघात दिवस, 20 अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय सेफ दिवस और 20 अक्टूबर को विश्व सांख्यिकी दिवस मनाया जाता है और 22 अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय हकलाना जागरूकता दिवस। क्लियर है? आगे अक्टूबर 2023 में निम्न में से कौन सा चक्रवाती तूफान बंगाल की खाड़ी से उठा? देखो अभी मैंने दो दिन पहले आपको बताया था कि अरब सागर से एक तूफान उठ रहा है। अभी अभी और आईएमडी ने फिर से लोगों को अलर्ट करके बताया है कि भाई एक बार और बंगाल की खाड़ी से एक और तूफान उठ रहा है, तो यानी दोनों तूफान एक ही समय में फिर से उठ रहे हैं। तो एक प्रकार से कहे ना कि भारत के दोनों ही हिस्सों से, पूर्वी छोर और पश्चिमी छोर दोनों ही हिस्सों से ये चक्रवाती तूफान आ रहे हैं। तो जो अगर अरब आपसे पूछा जाएगा कि बंगाल की खाड़ी से कौन सा उठा है, तब उसमें आप बताएंगे हमून नाम का।
और अगर पूछा जाए कि अरब सागर से कौन सा उठा है, तब आप बताएंगे तेज नाम का, ये अरब सागर से आया हुआ है, उठ रहा है, और ये बंगाल की खाड़ी से उठ रहा है, ठीक है ना, बंगाल की खाड़ी से उठ रहा है। तो याद रखना ये चीजें, अभी मैंने परसों इसके बारे में बहुत कुछ बताया था आपको डिटेल में। देखो भारत का आपको मैप यहाँ पर दिखेगा, तो ये बंगाल की खाड़ी है, इस साइड से ये उठ रहा है और इधर जो है ना, इधर तेज उठ रहा है। हालांकि अभी देखो शुरुआत में जब उठता है तूफान ना, तब उतना ज्यादा इंटेंसिटी उसकी नहीं होती है, जैसे जैसे वो आगे बढ़ता है वैसे वैसे इंटेंसिटी भी बढ़ती जाती है, स्पीड भी बढ़ती जाती है। तो अभी कितनी स्पीड होगी इसका एग्जैक्ट अनुमान तो नहीं बताया जा सकता, लेकिन ये जरूर कहा जा सकता है कि ऐसी जो जुड़वा चक्रवात वाली घटना है 2018 के बाद से अभी जाकर हो रही है, 5 सालों के बाद, यानी इससे पहले 2018 में भी ऐसी ही ऐसी घटना देखने को मिली थी। बाय द वे तूफानों के कैसे नाम रखे जाते हैं ये तो मैंने परसों आपको डिटेल में बताया ही था, लेकिन फिर भी मोटा मोटा जान लो। देखो अभी जैसे भारत ने ना तेज नाम रखा है, ये हमून नाम जो है, जो अभी बंगाल की खाड़ी से उठा है, इसको नाम दिया है ईरान ने। ये ईरान और इंडिया क्यों आया ऐसा? क्योंकि यहाँ पर अगर आप नेम लिस्ट में देखोगे तो यहाँ इंडिया के बाद बारी आ रही किसकी? ईरान की। आई आई से दोनों शुरू हो रहा है, तो यहाँ पर हम लोग इस लिस्ट में पहुंचे हुए हैं। अभी बिपराजय हो चुका, तेज भारत ने नाम दिया, उसके बाद अब हमून आ गया है। अब अगला तूफान मिडहिल आएगा, मिडहिल नाम देगा मालदीव, क्योंकि आई के बाद इधर अल्फाबेट में एम आ रहा है, है ना। तो यहाँ पर ऐसे ही नाम रखे जाते हैं, ये पूरी लिस्ट है। तो आने वाले तूफानों में आप मिडहिल याद रखना और उसके बाद मिचाउंग याद करना, ठीक है। तो भारत इस टाइम पर जुड़वा चक्रवातों से जूझने वाला है आने वाले कुछ ही दिनों में बस। हाल ही में किस स्टेशन को बेस्ट ग्रीन मिलिट्री स्टेशन का पुरस्कार दिया गया? तो दोस्तों बेस्ट ग्रीन मिलिट्री स्टेशन का पुरस्कार अभी हाल ही में दिया गया है किसे? उधमपुर सैन्य स्टेशन को। उधमपुर सैन्य स्टेशन जो है ये अभी सम्मानित किया गया है best green military station award से। अभी आर्मी ने, इंडियन आर्मी ने कई अवार्ड्स दिए हैं, जैसे उधमपुर सैन्य स्टेशन को तो बेस्ट ग्रीन मिलिट्री स्टेशन दिया गया, और इसके अलावा देहरादून मिलिट्री स्टेशन को दूसरा सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार का अवार्ड मिला है। मतलब इसके बाद बीकानेर मिलिट्री स्टेशन को सर्वश्रेष्ठ परिवर्तनकारी स्टेशन का पुरस्कार मिला हुआ है। ये पुरस्कार अभी दिल्ली में दिए गए जब 16 से 20 अक्टूबर के बीच में सैन्य कमांडरों का एक सम्मेलन हुआ था, उसी में दिया है। किसने दिया है? अपने जो सेना प्रमुख है जनरल मनोज पांडे जी, इन्होंने दिया हुआ है। क्लियर है ना? अब ये भारतीय सेना की बात आई है। अभी मैंने आपको सैन्य विरासत महोत्सव के बारे में बताया था कि अभी दिल्ली में आयोजित किया गया, जो हमारे रक्षा मंत्री हैं राजनाथ सिंह जी ने, इन्होंने उद्घाटन किया। साथ ही साथ एक सैन्य उद्भव भी लॉन्च किया है उन्होंने, तो ये भी आप याद रखेंगे। अगला, भारत ने किस देश के साथ हरिमऊ शक्ति 2023 नाम का सैन्य अभ्यास किया? ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भारत और मलेशिया के बीच में होता है दोस्तों हरिमऊ शक्ति। हरिमऊ शक्ति 2023 नाम का अभ्यास ये शुरू हो चुका है और ये अभ्यास इस बार हो रहा है भारत में। पिछला संस्करण मलेशिया में हुआ था, इस बार हरिमऊ शक्ति जो है वो भारत में किया जा रहा है। भारत में कहां पर? उमरेई, मेघालय में। मेघालय के उमरेई में बहुत सारे आपको अभ्यास देखने को मिलेंगे, बहुत सारे अभ्यास वहां पर होते हैं।
तो यहाँ पर उमरेई मेघालय में ये भी शुरू हुआ है, तेईस अक्टूबर से शुरू हुआ है और पांच नवंबर तक ये चलेगा इस बार, ठीक है ना। हरिमो शक्ति ये होता है किसके किसके बीच? भारत और मलेशिया के बीच होता है हर साल। अच्छा, इसमें भारतीय दल को कौन रिप्रेजेंट कर रहा है इस बार? तो भारतीय सेना की जो राजपूत रेजिमेंट है ना, वो भारतीय बटालियन को रिप्रेजेंट कर रही है। इसके अलावा पिछला संस्करण जैसे कि मैंने आपको बताया नवंबर में हुआ था, ये हुआ था मलेशिया में, मलेशिया के क्लुआंग में। क्लियर। अब आगे देखते हैं एक और सैन्य अभ्यास, इसको देख लेंगे, उसके बाद सैन्य अभ्यासों को हम लोग रिवाइज करेंगे। हाल ही में दक्षिण कोरिया ने किस देश के साथ मिलकर त्रिपक्षीय संयुक्त हवाई अभ्यास किया है? तो दक्षिण कोरिया ने साउथ कोरिया का अभी एक त्रिपक्षीय अभ्यास हुआ है, ये अमेरिका और जापान के साथ मिलकर हुआ है। त्रिपक्षीय मतलब कि तीन पक्ष हो, यानी तीन देशों की सेनाएं हो। तो एक तो हो गया दक्षिण कोरिया ही, और एक जापान, एक अमेरिका, तो तीन देशों के बीच में ये अभ्यास है। और इसमें इसमें सबसे बड़ी बात है कि इसमें बमवर्षक विमान भी अमेरिका ने उतार दिया है। बमवर्षक विमान जो है ना, ये बहुत ज्यादा खतरनाक है। ये बी फिफ्टी टू बम वर्षक है। बी फिफ्टी टू बम वर्षक नाम सुन के ही बहुत लोग डर जाते हैं। बी फिफ्टी टू ना, इसकी आप खासियत ऐसे समझो, ये चलता तो सब सोनिक स्पीड में, मतलब बहुत धीरे धीरे चलेगा, लेकिन ये अपने साथ इतना ज्यादा बम कैरी करके लेकर चलता है ना कि जिस भी देश, देश तो छोड़ो, दो चार देशों को अगर एक बार में खत्म करना चाहे तो एक ही बार में खत्म कर सकता है। इतना ज्यादा ये पावरफुल होता है। खास बात यह है कि ये पचास हजार फीट की ऊंचाई तक जा सकता है, यानी कि इतना ऊंचाई तक भी जा सकता है कि जल्दी से ये पकड़ में भी नहीं आएगा। तो अट्ठासी सौ मील से अधिक की यात्रा कर लेगा एक ही बार, बिना कोई दोबारा ईंधन भरे, क्योंकि भाई इसका साइज भी बहुत बड़ा होता है, आप देख सकते हो बाकी फाइटर जेट्स की लंबाई और इसकी लंबाई, ठीक है। तो बी फिफ्टी टू बॉम्बर को उतारने का मतलब है एक प्रकार से डराना, बाकी देशों को डराना। अमेरिका अभी आज के टाइम पर आप देख रहे हो इसराइल पर और यूक्रेन पर और भी बहुत सारे देशों पर संकट मंडरा ही रहा है। खास करके यहाँ पर इस रीजन में ये लोग इसलिए कर रहे हैं जिससे चाइना को काउंटर किया जा सके और इस रीजन में रसिया को भी काउंटर किया जा सके। चाइना को क्यों? क्योंकि चाइना ताइवान पर नजरें गड़ाया हुआ है, जापान भी उससे परेशान है, दक्षिण कोरिया भी उससे परेशान है, है ना। तो इसलिए इस रीजन में यहाँ पर ये चीजें की गई हैं। अच्छा, अभी कुछ दिन पहले ही ये लोगों ने पनडुब्बी रोधी अभ्यास भी किया था, यानी एंटी सबमरीन एक्सरसाइज भी किया था। इसका नाम था साइलेंट शार्क। साइलेंट शार्क, ये भी आप याद रखोगे, ठीक है। चलो अब कुछ और अभ्यास जो हुए थे पिछले दिनों में उनको हम लोग रिकॉल करते हैं। हरिमो शक्ति भारत मलेशिया के बीच में, उमरई मेघालय में, त्रिपक्षीय ये वाला, अभी इसको कोई नाम नहीं दिया गया है इसलिए आप त्रिपक्षीय सैन्य अभ्यास ही समझिए। दक्षिण कोरिया, जापान और अमेरिका ने किया कोरियाई प्रायद्वीप पर, ठीक है। ये कोरियाई प्रायद्वीप पर हुआ है, ये भी ध्यान रखना। यहाँ पर मैंने लिखा हुआ है कोरियाई प्रायद्वीप के दक्षिण हिस्से में।
एक्स संप्रीति भारत और बांग्लादेश ने किया। मिलन 2024 ये भारतीय नौसेना करेगी, ये बहुपक्षीय अभ्यास है, बहुपक्षीय है यानी कि इसमें बहुत सारे देश भी शामिल रहेंगे, ठीक है। विशाखापत्तनम में ये होगा, 2024 में होगा। युद्ध अभ्यास ये भारत और अमेरिका के बीच में अलास्का में यूएसए में इस बार हुआ। आसियान सैन्य अभ्यास ये आसियान के 10 दस, सदस्य देशों ने किया। त्रिशूल भारतीय वायुसेना ने किया भारत में इंडिया और चाइना की सीमा पर। ब्राइट स्टार ये दोस्तों इजिप्ट में हुआ है। और सिम्बैक्स जो है ना Singapore India maritime bilateral exercise ये भारत और सिंगापुर के बीच में सिंगापुर में इस बार हुआ है। वरुण 2023 ये भारत और फ्रांस के बीच में हुआ है अरब सागर में। असिंडेक्स ये भारत ऑस्ट्रेलिया के बीच में ऑस्ट्रेलिया में हुआ सिडनी में। तरंग शक्ति ये मल्टीनेशनल एक्सरसाइज है, अगले साल होगा और भारत ही इसकी मेजबानी करेगा। क्लियर है? स्क्रीनशॉट लेना चाहो तो ले सकते हो, वैसे आपको ये WhatsApp Channel पर भेज दिया जाएगा पेज। हाल ही में किस न्यायाधीश को alma mater Harvard law school के द्वारा वैश्विक नेतृत्व पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो अभी हाल ही में दोस्तों जो अपने चीफ जस्टिस हैं यानी कि chief justice of India D Y Chandrachud ji, इनको सम्मानित किया गया है alma mater Harvard law school के द्वारा। कौन से अवार्ड से? वैश्विक नेतृत्व पुरस्कार से, ग्लोबल लीडरशिप अवार्ड से सम्मानित किया गया है। डी वाई चंद्रचूड़ साहब यहाँ पर दिख रहे हैं आपको, ये भारत के 50वें नंबर के सीजेआई हैं यानी चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है। सुप्रीम कोर्ट के ये चीफ जस्टिस हैं 50वें नंबर के, जस्टिस यू यू ललित के बाद ये आए हुए थे, तो इनको अभी सम्मानित किया गया है। ये हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में पढ़ भी चुके हैं, हार्वर्ड लॉ स्कूल में, centre on the legal profession Harvard law school के द्वारा इनको ये दिया गया है। क्लियर? बाकी सब चीजें मैंने आपको बता दिया है। अच्छा, सुप्रीम कोर्ट की बात आई, सुप्रीम कोर्ट कहाँ पर है? यह है नई दिल्ली में, ठीक है ना, सुप्रीम कोर्ट नई दिल्ली में है। आगे बढ़ते हैं, कुछ और पुरस्कार सम्मान को देख लेते हैं, जैसे जीना महसा अमीनी, इनको दोस्तों सखारोव पुरस्कार मिला था। ये आप याद रखना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। यूरोपियन यूनियन के द्वारा सखारोव पुरस्कार दिया जाता है, ये क्वेश्चन बन सकता है आपसे। माइकल डगलस, ये Satyajit Ray life time achievement award पाए हैं। शिवशंकरी को बत्तीसवां सरस्वती सम्मान मिला है, इंपॉर्टेंट है। दिलीप नोंग मैथेम को मणिपुर भाषा में बाल साहित्य पुरस्कार मिला है। सी एस लक्ष्मी अंबाई को Tata literature live life time achievement award मिला है। रुई किसियांग झांग, ये भी इंपॉर्टेंट है, शस्त्र रामानुजन पुरस्कार पाए हैं। स्वाति नायक को नॉर्मन बोरलॉग अवार्ड मिला है और शांता ठोटम को मिला है ब्रिक्स इनोवेशन में वर्ल्ड इनोवेशन अवार्ड, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं। अच्छा दोस्तों, दशहरा आज है। आज दशहरा के अवसर पर एक दिन के लिए फिर से OFFER आपका एक्टिवेट किया जा रहा है, लेकिन इस बार कूपन कोड थोड़ा सा अलग होगा। कूपन कोड में आप डालिएगा रावण फिफ्टी, रावण फिफ्टी दिख रहा है आपको, रावण फिफ्टी, ये कूपन कोड डालोगे तो आपको 50% का डिस्काउंट मिलेगा। वही सेम डिस्काउंट का अमाउंट है नवरात्रि वाला ही, लेकिन आपको इस बार कूपन कोड रावण फिफ्टी डालना है। और जितने लोगों ने, जिनसे मौका हाथ से छूट गया था, जो लोग नवरात्रि में OFFER का फायदा नहीं उठा पाए थे, उनके लिए मौका है, आप इसको फायदा उठा सकते हो मौके का, ठीक है ना। तो आप रावण फिफ्टी कूपन कोड यूज कीजिए अपने जो कोर्सेज हैं, जैसे कि बिहार एसएससी का है, इसके अलावा एसएससी जीडी का है, जीएस सफलता बैच है, दिल्ली पुलिस है, यूपी पुलिस है, इन सब बैच में से जो भी आपको लेना है वो आप ले सकते हो, mjt ऐप पर जा करके, और अगर ई बुक लेनी है तो वो ई बुक भी आप ले सकते हो। तो आज आज के लिए एक बार फिर से आपको मौका दिया जा रहा है, इसका फायदा उठाइए, mjt ऐप पर मिलेगा। अगर कोई भी डाउट आता है, कोई इशू आता है तो व्हाट्सएप का आइकॉन आपको जगह जगह देखने को मिल जाएगा एप्लीकेशन पर ही। आप इस पर क्लिक करोगे सीधे पहुंचोगे हमारे व्हाट्सएप पर, आप वहां से कोई भी प्रॉब्लम जो आपकी यहाँ पर हो इस कोर्स से रिलेटेड पूछ सकते हो, आपको सॉल्यूशन बताया जाएगा। आगे बढ़ते हैं, कूपन कोड यहाँ मैं फिर से लिख दे रहा हूँ, रावण फिफ्टी, रावण फिफ्टी ये कूपन कोड है, ठीक है ना, इसको ही आपको यूज करना है। अक्टूबर 2023 में किस राज्य में देश का सबसे बड़ा कन्या पूजन समारोह शक्ति वंदन आयोजित किया गया? तो शक्ति वंदन नाम से देश का, भारत का सबसे बड़ा कन्या पूजन अभी आयोजित किया गया समारोह, ये कहां पर? गोंडा, उत्तर प्रदेश में। दोस्तों आप सबको पता है कि नवमी के दिन, अष्टमी के बाद, दुर्गा अष्टमी के बाद नवमी के टाइम पर, और हालांकि लोगों का अलग-अलग दिन होता है कभी-कभी, तो कन्या पूजन किया जाता है। नौ कन्याओं को अमूमन खिलाया जाता है और उसके बाद पूजन किया जाता है उनका, और ये प्रथा है उत्तर भारत में। नवरात्रि जो होती है धूमधाम से मनाई जाती है, तो इस प्रकार से लास्ट दिन जो है कन्या पूजन किया जाता है। तो इसी कन्या पूजन में गोंडा में, उत्तर प्रदेश का एक जिला है गोंडा, तो वहां से एक नया रिकॉर्ड बना है। वहां पर सबसे ज्यादा मात्रा में कन्याओं का पूजन करके एक नया रिकॉर्ड बना है। कितनी कन्याएं? 11,880 बेटियों की कन्या पूजन किया गया और एक नया रिकॉर्ड बना है और इसको नाम दिया गया शक्ति वंदन, ठीक है ना। तो शक्ति वंदन था ये, याद रखना। नौ महिलाओं को नवदेवी पुरस्कार भी दिया गया है, क्लियर है। अब उत्तर प्रदेश की बात आई है तो उत्तर प्रदेश पिछले दिनों में क्यों क्यों चर्चे में रहा था उनको हम लोग रिकॉल करेंगे। जैसे अभी साहिबाबाद उत्तर प्रदेश में भारत की पहली क्षेत्रीय रेल रैपिडेक्स का उद्घाटन पीएम मोदी ने किया। स्वच्छ त्योहार स्वस्थ त्योहार अभियान अभी चलाया गया। श्री अन्न महोत्सव का आयोजन किया गया। गंगा डॉल्फिन को राजकीय जलीय जीव घोषित किया गया और सभी सरकारी स्कूलों में स्मार्ट क्लास की सुविधा देने वाला पहला जिला बना बरेली उत्तर प्रदेश का। यूपी का पहला सोलर सिटी अयोध्या बनने जा रहा है। भारत की पहली सोलर सिटी सांची मध्य प्रदेश है। हर घर सौर अभियान लखनऊ और वाराणसी से शुरू किया गया। गिफ्ट डीड योजना अपने परिवार वालों के बीच प्रॉपर्टी ट्रांसफर के लिए उत्तर प्रदेश ने शुरू किया। उत्तर प्रदेश के 18 आवासीय स्कूलों को मंजूरी मिल गई है। कन्नौज में उत्तर प्रदेश का पहला ई ऑफिस सिस्टम शुरू होगा और कन्नौज को इत्र पर्यटन सिटी के रूप में विकसित किया जा रहा है। क्लियर है? उत्तर प्रदेश आप यहाँ पर देख लोगे स्टैटिक पॉइंट्स के, जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट लीजिए। मैं बढ़ता हूं आगे। हाल ही में किसने अबू धाबी मास्टर्स 2023 में महिला एकल का खिताब जीता है? इसको जीत लिया है दोस्तों उन्नति हुड्डा ने। उन्नति हुड्डा ये बैडमिंटन की खिलाड़ी हैं, भारत की खिलाड़ी हैं और इन्होंने अभी हाल ही में अबू धाबी में मास्टर्स 2023 यानी कि ये बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन का ही एक इवेंट होता है, इसको इसमें महिला एकल का विमेन सिंगल का खिताब इन्होंने जीत लिया है। किसको हराकर? सामिया इमाद फारूकी को हरा करके जीता हुआ है।
अच्छा, इनके करियर का ये दूसरा बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन का ये सुपर हंड्रेड वर्ल्ड टूर खिताब है। पिछली बार जब इन्होंने जीता था ना, तो ये बन गई थी सबसे कम उम्र की इस प्रकार का इवेंट, इस प्रकार का टूर्नामेंट जीतने वाली खिलाड़ी। तब इनकी उम्र महज चौदह वर्ष थी जब पिछली बार इन्होंने जीता था। तो इस बार भी इन्होंने जीत लिया है। अबू धाबी मास्टर्स 2023 जो है ये कहाँ आयोजित किया गया? अबू धाबी में। अबू धाबी कहाँ पड़ता है? यूनाइटेड अरब अमीरात यानी यूएई में, और 17 से 22 अक्टूबर के बीच ये आयोजित किया गया था। क्लियर? आगे, हाल ही में वनडे क्रिकेट में सबसे तेज 2000 रन बनाने वाले खिलाड़ी या बल्लेबाज कौन बन गए? तो वो बन गए हैं दोस्तों शुभमन गिल। शुभमन गिल ने अभी हाल ही में हाशिम अमला का रिकॉर्ड तोड़ दिया है। इन्होंने फास्टेस्ट 2000 रन कंप्लीट किए हुए हैं ओडीआई में, यानी वनडे इंटरनेशनल क्रिकेट में। तो शुभमन गिल के नाम ये रिकॉर्ड बना है। इन्होंने महज 38 पारियों में ये रिकॉर्ड बनाया हुआ है। अभी वर्ल्ड कप में हम लोगों ने न्यूजीलैंड को हराया, रिसेंट जो मैच हुआ है उसी मैच में इन्होंने ये रिकॉर्ड बनाया हुआ है शुभमन गिल ने। अच्छा, उस मैच में कई रिकॉर्ड वैसे बने। एक और महत्वपूर्ण रिकॉर्ड आपको ध्यान रखना है कि मोहम्मद शमी अहमद जो है ये वर्ल्ड कप में सबसे ज्यादा बार पांच विकेट हॉल में शामिल हो गए हैं, यानी पांच विकेट एक ही मैच में लेने वाले खिलाड़ी। तो इन्होंने वर्ल्ड कप में दो बार ऐसा कारनामा किया है और आज तक दो बार कारनामा कोई नहीं किया था। तो ये इकलौते ऐसे बन गए हैं जिन्होंने दो बार पांच पांच विकेट लिए हुए हैं, मोहम्मद शमी अहमद। ठीक है, इन्होंने भी इसी मैच में लिया न्यूजीलैंड के खिलाफ। तो देखो हाशिम अमला चालीस चालीस पारी में अपने 2000 सबसे तेज बनाए थे शुरुआत के, और जबकि अभी शुभमन गिल 48 पारियों में ही 2000 रन सबसे तेज बना लिए हैं। क्लियर? चलिए, विराट कोहली थोड़ा सा चूक गए, पंचानवे रन पर आउट हो गए, नहीं तो वो उनचास शतकों की बराबरी कर लेते सचिन तेंदुलकर का। भारतीय क्रिकेट टीम के पूर्व प्रसिद्ध कप्तान बिशन सिंह बेदी का निधन हो गया। इन्होंने अपने टेस्ट कैरियर में कुल कितने विकेट लिए थे? देखो, भारत को एक बहुत दुखद समाचार मिला कल। भारतीय क्रिकेट के इतिहास में बहुत ही दिग्गज स्पिनर थे और पूर्व भारतीय कप्तान भी रह चुके थे बिशन सिंह बेदी। इनका कल निधन हो गया दोस्तों, और इन्होंने अपने क्रिकेट में, टेस्ट क्रिकेट में दो सौ छाछठ विकेट लिए थे। देखो, जब ये खेलते थे ना तो उस टाइम वनडे बस शुरुआती ही दौर में था, उस टाइम टेस्ट क्रिकेट ही ज्यादा चला करता था। तो जब ये सत्तर के दशक में ये खेला करते थे तब तब इनको the Sardar of spin के नाम से भी जाना जाता था। वनडे जैसे इस टाइम भी आप देख रहे हो टी ट्वेंटी शुरू हुआ है, उसके बाद कहीं कहीं सुगबुगाहट मिलती है कि टी ट्वेंटी भी शुरू किया जा रहा है या कहीं कहीं पर आयोजन किया जाता है अमेरिका वगैरह में। तो ऐसे ही तब वनडे शुरू हो रहा था। तो वनडे बहुत ज्यादा नहीं खेले हैं, वनडे ये बहुत कम खेले हैं। आप देखो दस मैच में खेले हैं, सात विकेट लिए हैं, लेकिन टेस्ट मैच ये खेले थे, सड़सठ टेस्ट मैच में दो सौ छियासठ विकेट ये ले चुके थे। तो इनका अभी निधन हो गया है। Master of flight, loop and spin, ये इनके कुछ उपनाम है कह सकते हैं, ठीक है, बिशन सिंह बेदी जी का। और एक बहुत ही प्रसिद्ध चौकड़ी थी भारत की, बेदी, प्रसन्ना, चंद्रशेखर और राघवन, उसी चौकड़ी में इनका भी नाम आता था। उन्नीस सौ सत्तर के दशक में स्पिन चौकड़ी के नाम से जानी जाती थी।
तो टेस्ट मैच में 22 टेस्ट मैच में भारत के लिए कप्तान भी कर चुके थे। 1560 विकेट ये फर्स्ट क्लास में लिए थे, यानी प्रथम श्रेणी क्रिकेट में लिए थे। अब ये तो थे दोस्तों टॉप टेन करंट अफेयर के क्वेश्चंस। आई होप आपको वीडियो आई होगी पसंद, और अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। और हाँ, एक बार फिर से मैं बता दूं, दशहरा OFFER का लास्ट दिन है, लास्ट क्या एक ही दिन के लिए शुरू किया गया है। तो आप एक बार फिर से, अगर जो लोग भूले भटके हैं, जो लोग कोई ई बुक नहीं ले पाए हो या कोई कोर्स नहीं ले पाए हो, तो आज एक बार फिर से मौका है आपके लिए, आप लेना चाहो तो उसे ले सकते हो। WhatsApp Channel भी ज्वाइन करो, व्हाट्सएप आप ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हो, व्हाट्सएप का नंबर भी दिया गया है, आप उस पर व्हाट्सएप करके जानकारियां भी ले सकते हो, कौन-कौन सी चीजें आपको लेनी है, ठीक है ना, कैसे लेना है। और आप टेलीग्राम ग्रुप भी हमें ज्वाइन कर सकते हो, यहाँ पर भी बहुत सारी पीडीएफ आपको फ्री में मिल जाएंगी। कल का क्वेश्चन देखते हैं। कल हमने पूछा था कि मिशन गगनयान को सफलतापूर्वक कब तक लॉन्च किया जाएगा, 2025 तक योजना है। गूगल के सीईओ कौन है? सुंदर पिचाई हैं, भारतीय मूल के हैं। और सबसे लंबा rail road bridge Bogibeel bridge किस राज्य में स्थित है, ये आपको आज बताना है। ये भारत का सबसे लंबा रेल रोड ब्रिज है। महिला एशियन हॉकी चैंपियनशिप 2023 का आयोजक कहाँ, आयोजन कहाँ पर किया जाएगा, ये दूसरा क्वेश्चन आपका। ये दोनों क्वेश्चन का आप जवाब दीजिए, कमेंट बॉक्स में आप लिख दीजिए इसका जवाब फटाफट से। अगर कोई डिटेल मालूम है तो वो डिटेल भी आप लिख दीजिएगा साथ साथ में। थैंक यू सो मच यहाँ तक वीडियो देखने के लिए। MJT ऐप पर जाकर इसकी क्विज जरूर सॉल्व कर लेना, पीडीएफ जरूर डाउनलोड कर लेना। मैं मिलूंगा आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।